अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग अपने घरों में खैर आफ़ियत के साथ होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ rice की एक बहुत मज़ेदार किस्म की रेसिपी। तो आज हम बनाने वाले हैं chicken tikka fried rice. बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनेंगे, बिल्कुल देसी टच होगा। वैसे तो हम fried rice बनाते ही रहते हैं, पूरा साल ही बनते हैं, लेकिन जब विंटर आता है तो सब्जियों की एक बहार आती है। हर सब्ज़ी बहुत फ्रेश आती है, गाजरें इतनी खूबसूरत कलर की आती हैं कि दिल करता है कि बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई जाएं। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ वेजिटेबल की एक यूनिक और डिफरेंट रेसिपी शेयर की जाए। तो बनाने वाले हैं झटपट मज़ेदार किस्म के chicken tikka fried rice, जो कि बहुत लजीज बनते हैं और झटपट तैयार होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Chicken tikka fried rice बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए वो मैं आपको बता देती हूँ। इसके अंदर मैंने लिया है लहसुन अदरक का पेस्ट 1 टेबलस्पून भर के लिया है। चॉप्ड लहसुन लिया था, तकरीबन 7 से 8 लहसुन के जवे लिए थे, उनका मोटा मोटा क्रश कर लिया है। 5 से 6 हरी मिर्ची ली थी, उनको भी मोटा मोटा क्रश कर लिया है। इसके अंदर मैंने गाजरें ली हैं, आप देख सकते हैं 1 कप है, इनको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। हरी प्याज लिए 1 कप लिए, भर के ली है, इसको भी बारीक कट कर लिया है। एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च ली थी, उसको स्ट्रिप्स में कट कर लिया है। बंद गोभी ली है तकरीबन 2 कप, इसको भी मैंने बारीक बारीक कट किया है। अब मैं बात कर लेती हूँ स्पाइसेस की। स्पाइसेस के अंदर जो जाएंगे बहुत कम है और बहुत सिंपल हैं। 1 टीस्पून नमक है, 1 टीस्पून इसके अंदर भुना कुटा हुआ ज़ीरा है, ½ टीस्पून काली मिर्चें हैं पिसी हुई, ½ टीस्पून चिकन पाउडर है, ½ टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्चें हैं और ½ टीस्पून चाट मसाला है। सिर्फ यही स्पाइसेस के अंदर जाएंगे, सिंपल और इजी। इसके अलावा इसके अंदर हम लेंगे 2 एग। फूड कलर यूज़ करेंगे रेड वाला, क्योंकि हम चिकन tikka बना रहे हैं तो रेड कलर डालेंगे, ये ऑप्शनल है कम्प्लीटली। चिकन इसके अंदर हम यूज़ कर रहे हैं Boneless, ये देख सकते हैं आप, छोटी छोटी मैंने इस तरह से क्यूब्स में कट करवा लिया है इसको। ये है ½ kg, अच्छे से वॉश किया था और इसका पानी ड्रेन कर दिया था। ऑयल यूज़ करेंगे हस्बे ज़रूरत, सिरका जाएगा हस्बे ज़रूरत और सोया सॉस भी यूज़ करेंगे हम हस्बे ज़रूरत। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करूँगी, चिकन की मैरिनेशन कर लूँगी। देखिए चिकन मैंने एक बड़े बोल में निकाल ली है। सबसे पहले इसके अंदर मैं डालूँगी लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन अदरक का पेस्ट डालने के साथ जितने भी स्पाइसेस जो मैंने आपको दिखाए थे एक प्लेटर में इस तरह से रेडी कर लें तो ईजी रहता है। बस ये सब इसके अंदर डाल दूँगी। सारे स्पाइसेस डाल दिए थे। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ Red food colour, क्योंकि हम चिकन tikka बना रहे हैं, chicken tikka fried rice, तो उसमें टिक्के में जो होता है रेड कलर डालते हैं तो ज़रा अच्छा लगता है। बस मैंने इसमें 2 पिंच डाल दिया है। साथ ही इसके अंदर चला जाएगा सिरका तकरीबन 1 टेबल स्पून। इससे ये होता है गलावट बहुत अच्छी आ जाती है, तो ये डाल देंगे 1 टेबल स्पून सिरका।
सब चीज़ें मैंने डाल दी हैं। अब मैं क्या कर रही हूँ, उसको हाथ की मदद से अच्छे से मिक्स करूँगी। इसकी मिक्सिंग हमने बहुत अच्छे से करनी है। मिक्सिंग करने के बाद इसको तकरीबन 20 मिनट्स के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ दूँगी कम से कम। इससे अच्छा रिज़ल्ट आता है, टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। बस इसको मैं 20 मिनट्स के लिए या तो फ्रिज में रख दें चाहे बाहर रख दें ढाँप के, बस इसकी मिक्सिंग अच्छे से करनी है। चिकन को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। बस मैं इसको ढाँप के 20 मिनट्स के लिए फ्रिज में रख दूँगी ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। चूल्हे पे मैंने एक पैन रख दिया था, फ्लेम मैंने ऑन कर दिया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब मैं क्या करूँगी, इसके अंदर ऑयल डालूँगी। ऑयल हम इतना डालेंगे कि हमें चिकन को फ्राई करना है। बस ये समझ लें हाफ कप के करीब मैं इसके अंदर ऑयल डाल रही हूँ। चिकन हमारी अच्छे से मैरिनेट हो गई थी। अब मैं क्या करूँगी, सारी चिकन इसके अंदर डाल दूँगी। बस चिकन को हमने फ्राई करना है इस ऑयल के अंदर। चिकन मैंने डाल दी है। बस देखिए चिकन को हमने इस ऑयल के अंदर फ्राई करना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। चिकन को फ्राई होते हुए तकरीबन 10 से 12 मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह एक अच्छा कलर आ गया है। चिकन भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत अच्छे से कुक्ड हो गई है, क्योंकि ये बोनलेस थी तो बहुत जल्दी हो जाती है। बस इस तरीके से आड़ा करके निकालें ताकि ये हो कि ऑयल साथ में ना आए, एक्सेस ऑयल इसी में ही रह जाए। बस मैं इसको निकाल लूँगी इसी तरीके से। चिकन को मैंने फ्राई कर लिया था। अब नेक्स्ट स्टेप ये है कि मैंने दूसरा बर्तन लिया था, उसमें मैंने पानी बॉईल करने रख दिया था। देखिए इसके अंदर बॉइलिंग पॉइंट आना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून नमक, क्योंकि हमने चावलों को बॉईल करना है। अच्छा, चावल के बारे में मैं आपको बता देती हूँ। चावल मैंने इसके अंदर लिए हैं बासमती rice, ये 2.5 कप हैं। इसको मैंने आधे घंटे के लिए भिगो दिया था अच्छे से। अब मैं इसमें डाल दूँगी ये। इसको हम 100% कुक करेंगे, इसमें कोई कनी वगैरह का हिसाब नहीं छोड़ेंगे, 100% इसको पका लेंगे। चावलों को कुक होते हुए तकरीबन 8 से 10 मिनट हो गए हैं। ये देखिए माशाल्लाह अच्छे से गल गए हैं, 100% गल गए हैं, बिल्कुल 100% हमें कुक करने थे। देखें बीच में से टूट रहे हैं। अब मैं क्या करूँगी, इसका पानी ड्रेन कर दूँगी और एक छलनी के अंदर इसको हम छान लेंगे, इसका एक्सेस वाटर सारा निकाल देंगे। मैंने इसमें 2 अंडों का इस्तेमाल किया, इसको मैंने तोड़ लिया था, 2 अंडे यूज़ करेंगे। इसमें मैं डालूँगी तकरीबन 2 पिंच के करीब नमक। नमक ज़्यादा नहीं लेना है वरना बहुत सॉल्टी हो जाता है। बस हल्का सा इसके अंदर फ्लेवर आ जाए नमक का, तो बस इसको मैं अच्छे से बीट कर लूँगी। चूल्हे पे मैंने पैन रख दिया है। ये वही पैन है जिसमें मैंने चिकन को फ्राई किया था। आप देख सकते हैं इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो मैंने निकाल दिया है, इतना छोड़ दिया जिसमें हम एग को फ्राई कर सकें। तकरीबन 3 टेबल स्पून के करीब बनता है। एग देखिए मैंने बीट कर लिया था। अब मैं क्या करूँगी, इसको इसके अंदर डाल दूँगी। एग फ्राई करना है हमें। एग हमारा पक रहा है, मैं साथ साथ इसको स्क्रम्बल कर रही हूँ। ये देखें इस तरीके से हम तोड़ लेंगे। थोड़ा सा बड़े बड़े चंक्स रखेंगे क्योंकि देखने में भी अच्छे लगते हैं और खाने में तो बहुत ही अच्छे लगते हैं। बस ये इस तरह से हम स्क्रम्बल एग बना रहे हैं। एग अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए माशाल्लाह एक अच्छा सा कलर आ गया है। बस मैं क्या करूँगी, इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी। एग हमने फ्राई कर लिया था। अब नेक्स्ट स्टेप ये है कि हमने सारी वेजिटेबल्स को फ्राई करना है। अच्छा, मैं इसमें ऑयल डालूँगी। ये वही ऑयल है जिसमें मैंने चिकन को फ्राई किया था। तकरीबन 3 टेबल स्पून के करीब डाल दूँगी। ऑयल डालने के साथ ही इसके अंदर चला जाएगा चॉप्ड लहसुन। इसकी बहुत अच्छी खुशबू आती है। बस इसको हल्का सा हम फ्राई करेंगे लहसुन को। लहसुन अच्छे से फ्राई हो रहा है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। बस इस पॉइंट के अंदर मैं डालने वाली हूँ चॉप्ड हरी मिर्चें। इसकी भी बहुत ज़बरदस्त खुशबू आती है, फ्लेवर जो है इन्हेंस होता है। तो बस ये डाल के हल्का सा फ्राई करेंगे इसको भी।
लहसुन और हरी मिर्चों को मैंने हल्का सा फ्राई कर लिया है, एक बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अब इस पॉइंट में जाने वाली है जो बारीक हमने कट करके रखी थी गाजरें, गाजरें चली जाएंगी। गाजर डालने के साथ ही इसमें हम डाल देंगे बंद गोभी जो कि हमने कट करके रखी थी, ये डाल देंगे। गाजरें और गोभी डाल के हम इसको फ्राई कर लेंगे हाई फ्लेम के ऊपर, क्योंकि थोड़ा सा टाइम लगता है गाजर और गोभी को पकने में। हमें कोई कुक नहीं करना है 100%, बस क्रंची ही रखेंगे, लेकिन कंपैरेटिवली दूसरी सब्जियों के मुकाबले में थोड़ा सा टाइम देती है। तो इन दोनों को फ्राई कर लेंगे 2 से 3 मिनट के लिए। गाजर और गोभी को फ्राई होते हुए तकरीबन 1 से 2 मिनट हो गए हैं। बहुत ज़बरदस्त कलर है, हमें इस कलर को रखना है, वरना ये होता है कि बहुत ज़्यादा कुक करेंगे तो इसका जो ओरिजिनल कलर होता है वो ख़त्म हो जाता है। अब इस पॉइंट के अंदर मैं डाल रही हूँ शिमला मिर्च, ये डाल के बस इसको मिक्स करेंगे। सब्जियाँ फ्राई हो रही हैं, साथ ही इसके अंदर मैं डाल दूँगी समझें 3 पिंच के करीब, 3 पिंच के करीब, ये समझें 3 चुटकी के करीब नमक है, वरना ये होगा बिल्कुल फीकी रहेंगी हमारी सब्ज़ी, थोड़ा सा फ्लेवर आना चाहिए। तो ज़रा सा मैंने इसके अंदर डाल दिया है नमक। बस मैं इसको फ्राई कर रही हूँ हाई फ्लेम पे। सब्जियाँ बहुत अच्छे से फ्राई हो रही हैं, देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत ये कलर है। हमें कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, हाई फ्लेम पे बस थोड़ा थोड़ा इसको हम पका रहे हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ जो हरी प्याज रखी थी, थोड़ी डाल लेंगे, थोड़ी हम लास्ट में डालेंगे। बस ये मैंने डाल दी है, डाल के इसको मैं मिक्स करूँगी और मिक्स करने के बाद अभी मैं इसका फ्लेम कर दूंगी बंद। हमें अब और कुक नहीं करना है, वरना इसका कलर सब्जियों का चेंज हो जाएगा। बस फ्लेम ऑफ करके इसको मैं मिक्स कर लूँगी। सब्जियों का मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया था, लेकिन अब मैं चावलों की मिक्सिंग कर रही हूँ जो कि मैंने बॉईल करके रखे थे, इसलिए मैंने अगेन इसका फ्लेम ऑन कर दिया है। जो मैंने चावल बॉईल करके रखे थे वो थोड़े थोड़े करके मैं इसके ऊपर डालूँगी सारे। देखिए आप चावल देख सकते हैं माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त और खिले खिले बने हैं। बस मैं सारे डाल दूँगी इसके ऊपर। चावल मैंने डाल दिए थे। अब मैं क्या करूँगी, इसके ऊपर डालूँगी चिकन जो हमने फ्राई करके रखी थी। सारी नहीं डालेंगे, थोड़ी सी हम लास्ट के लिए रोक लेंगे, गार्निशिंग में ऊपर डालेंगे तो अच्छी लगेगी। बस ये चिकन मैंने इसके ऊपर डाल दी है। साथ ही इसके अंदर चला जाएगा जो एग हमने फ्राई करके रखा था, हाफ डालेंगे, हाफ गार्निशिंग में डालेंगे, बाकी रोक लेंगे। बस ये सब चीज़ें डाल के अब हमारा काम जो है वो मिक्सिंग का है। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, मिक्सिंग में कर रही हूँ। अब इसके अंदर जाने वाली है दखनी मिर्च, जो सफ़ेद मिर्च होती है, मैंने तकरीबन लिए 1/4 टीस्पून। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास सफ़ेद वाली मिर्चें ना हो तो आप काली वाली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सोया सॉस, ये जाएगा तकरीबन 2 टेबल स्पून चला जाएगा इसके अंदर। सब चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह इसके अंदर चली गई हैं। फ्लेम इस वक्त मेरा बिल्कुल हाई है। अब मैं इसको हाई फ्लेम पे मिक्सिंग कर रही हूँ। देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत सा एक कलर आता जा रहा है। देखिए वेजिटेबल्स कितनी खूबसूरत लग रही हैं, हरी भरी, देखिए सीजनल हैं तो कितनी खूबसूरत लग रही है। गाजर का लुक देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। पूरा साल तो रहता है कि गाजरें कोल्ड स्टोरेज की मिलती हैं तो वो ऑरेंज शेड की होती हैं। देखिए माशाल्लाह कितनी परफेक्ट लग रही है। बस इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्सिंग आप देख सकते हैं मैंने हल्के हाथ से की है। इस बात का ध्यान रखना है कि चावल भी हमारे टूटने नहीं चाहिए। आप देखिए मैं स्पैचुला से कर रही हूँ, इससे ये होता है कि चावल टूटते नहीं है। बस नीचे से ऊपर की तरफ किया है। अल्हम्दुलिल्लाह देखिए माशाल्लाह बहुत परफेक्ट बने, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। बस मैं क्या करूँगी, इसका फ्लेम ऑफ कर दूँगी और इसको डिश आउट कर लूँगी।
Chicken tikka fried rice आपने देखा झटपट मैंने कैसी रेडी की हैं, बहुत ज़बरदस्त तैयार हुए हैं। अब मैं इसको सर्व करूँगी। मैंने एक प्लेटर ले लिया है, अब इसकी सर्विंग करेंगे। बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। वैसे तो हम fried rice बनाते ही रहते हैं, वो तो हम पूरा साल ही खाते हैं, लेकिन ये डिफरेंट तरह का हमने बनाने की कोशिश की है क्योंकि टिक्के वाला फ्लेवर दिया है और चिकन भी डाली है बोनलेस, तो बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। वेजिटेबल्स आई हैं तो भरपूर फ़ायदा उठाएँ। बस मैं इसको डिश आउट कर लूँगी। मज़ेदार खुशबूदार हमारे chicken tikka fried rice आप देखें माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त रेडी हुए हैं। कितनी ज़बरदस्त मैंने इसकी प्लेटर तैयार करी है और झटपट तैयार की है। वेजिटेबल्स आई हुई हैं, सीज़न की सारी सब्जियां आई हुई हैं, ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत मज़े की लगती है और झटपट तैयार होती है। मैंने कुछ डिफरेंट और यूनिक करने की कोशिश की है क्योंकि मैंने इसके अंदर टिक्के का भी फ्लेवर दिया है और बोनलेस चिकन का इस्तेमाल किया है, जो कि बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपकी डिश कैसी बनी है। आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त मैंने इसकी सर्विंग भी की है। सर्विंग भी अच्छी होनी चाहिए, प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। ट्राई करें। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपकी डिश कैसी बनी है। जितना भी हो सके मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए। इंशाअल्लाह फिर हाजिर होंगी एक नई और ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। जब तक के लिए दें फातिमा को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।